Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। सो दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट्स वेट कर रहे थे कि अभी क्या बेसिकली राउंड वन का counselling हुआ है और मैंने पहले भी आपको बताया था कि जैसे ही राउंड वन का counselling स्टार्ट हो जाएगा और उसके एंड होते होते स्टेट्स अपने नोटिफिकेशन जारी कर देंगे और स्टेट कोटा की counselling का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों ठीक वही हुआ कि जैसे राउंड टू आना आने वाला था उससे पहले पहले उन्होंने अपने सभी स्टेट्स ने नोटिफिकेशन निकालना स्टार्ट कर दिए हैं और स्टेट्स ने ये बता दिया कि स्टेट कोटा की counselling की प्रोसेस अब स्टार्ट हो चुकी है। तो जी हाँ दोस्तों, इसमें स्टेट किस स्टेट ने ये counselling की प्रोसेस स्टार्ट किया और उसकी क्या प्रोसीजर है और कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, सब कुछ उस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको Official notice दिखा देता हूँ कि किस स्टेट ने किया है और उसमें क्या इन्फॉर्मेशन है और किस तरह से आप उस स्टेट कोटा की counselling में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जो दूसरे स्टेट के स्टूडेंट्स हैं वो इस वीडियो को पक्का देखिए, क्योंकि उनसे पता चलेगा कि स्टेट कोटा की counselling में क्या क्या रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट होते हैं और किस प्रकार से आपको स्टेट कोटा की counselling में पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो चलता हूँ दोस्तों Official notice के ऊपर। सो दोस्तों आप स्क्रीन पे देख पा सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है office of the chairman NEET UG medical dental admission counselling board 2020 and principal government and dental college R U H S college of dental science also. So इसमें लिखा है Subhash Nagar T B Jaipur road. तो बेसिकली ये बेसिकली राजस्थान जो स्टेट है उसने स्टेट कोटा counselling के लिए प्रोसेस स्टार्ट कर दिया। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने अपनी वेबसाइट दी है कि आप किस वेबसाइट पे जाके इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, जो आप मैं स्क्रीन पे आपको दिखा रहा हूँ W W W dot education dot Rajasthan dot G O V dot in और उसके साथ साथ स्लैश मेडिकल एजुकेशन, उसके साथ साथ आप W W dot Raj U G medical two thousand twenty dot com. तो आप इस वेबसाइट पे भी जा सकते हो। तो आपके सामने दो वेबसाइट इन्होंने दी है, एक ये वाली वेबसाइट और दूसरी वाली website Raj U G medical dot G O V dot com. उसके साथ साथ उन्होंने बोला है ये दोस्तों उन्होंने इकतीस तारीख को नोटिफिकेशन दिया था। उसके साथ साथ उन्होंने ये बताया, नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है NEET UG medical dental course counselling 2020 MBBS and BDS state of Rajasthan. उन्होंने लिखा था registration for MBBS BDS course in Rajasthan shall commence on online from first of November 2020। दोस्तों आप देख सकते हो फर्स्ट ऑफ नवंबर से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया राजस्थान में एमबीबीएस और बीडीएस का। दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हो और उसके साथ साथ लिखा है the details for the same will be available by first November 2020 at website education Rajasthan dot G O V dot in slash medical education and W W dot Raj U G medical dot one twenty. The candidate are advised to visit their website regularly and registration and other relevant things. तो बेसिकली राजस्थान ने ये शेड्यूल जारी कर दिया दोस्तों फर्स्ट ऑफ नवंबर से। जी हाँ दोस्तों, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आपको किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके दिखाता हूँ और आपको कैसे इसको ओपन करना है। सो दोस्तों आप देख सकते हो ये है ऑफिशियल वेबसाइट जिसके ऊपर उन्होंने बताया है कि Raj U G medical two thousand twenty dot com, उसका ये आपको पेज ओपन करना है। जैसे आप पेज ओपन करोगे दोस्तों आपके सामने instruction for filling up the, आपको किस हिसाब से क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, नोटिफिकेशंस जो आपके सामने स्क्रीन पे है और एप्लीकेशन पार्ट वन और पार्ट टू आपके सामने रहेगा। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन, ये नोटिफिकेशन का सेक्शन है और नोटिफिकेशन का अगर आपको जैसे आपको पूरा डिटेल एनालिसिस चाहिए तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके पूरा डिटेल यहाँ पे पढ़ सकते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों अगर आपको इसके लिए अप्लाई करना है तो आपको किस प्रोसेस में जाना है मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। आपको जैसे एप्लीकेशन पार्ट वन, तो सबसे पहले आपको एप्लीकेशन पार्ट वन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो उसमें आपको पूछेगा कि आपको टर्म्स एंड कंडीशन है वो आपने पढ़ लिया है या आपने नोटिफिकेशन देख लिया है। उसके बाद जैसे दोस्तों आप एग्री करके प्रोसीड करोगे तो आपको ये आपके रजिस्ट्रेशन नंबर पेज पे ले जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे आप अपना नीट का registration number, date of birth, NEET 2020 के मार्क्स, कैटेगरी और ये सब चीज़ें वैलिडेट करके आप अपना रजिस्ट्रेशन कंटिन्यू कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान ने फाइनली अपना ऑफिशियल लिंक जो है स्टेट स्टेट काउंसलिंग का स्टेट काउंसलिंग का ऑफिशियल लिंक एक्टिवेट कर दिया। आप स्टेट काउंसलिंग कर सकते हो और ये दोस्तों लिंक एक्टिवेट हो गया है एक नवंबर से, एक नवंबर 2011 तो सो एक नवंबर से दोस्तों स्टार्ट हो चुका है दो हज़ार ट्वेंटी के लिए। तो आप फर्स्ट ऑफ नवंबर से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। मैंने आपको दो वेबसाइट बताई है, एक ये वेबसाइट और दूसरी Rajasthan dot education dot com वाली वेबसाइट जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताई है। तो इस पर जाके आप कर सकते हो। और अगर आपको कोई इससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन फिलअप करना है या कोई डिटेल आपको देखना है तो आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो। तो ये थी दोस्तों राजस्थान की स्टेट काउंसलिंग की अपडेट की राजस्थान की स्टेट काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है और आप देख सकते हो कि उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ मैं नई रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के साथ कि नेक्स्ट किस स्टेट ने रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस स्टार्ट किया है। तो जो स्टूडेंट्स राजस्थान में 85% कोटा के हिसाब से अप्लाई करना चाहते हैं वो जल्दी ही जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी राजस्थान के लिए स्टेट कोटा काउंसलिंग की अपडेट की स्टेट कोटा काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन फाइनल स्टेट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ एक नई अपडेट के साथ। तब तक दोस्तों जय भारत, जय हिंद।